Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे और आप लोग आप लोग की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आप लोग को बता दूं, आज इस वीडियो में प्रवाल भित्ति से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं इस वीडियो में कवर किए जाएंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल होने वाले जो बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। यह वीडियो हर एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई जा रही है, चाहे आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए और इसका आप लोग पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। देखते हैं आप लोग से कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में प्रवाल भित्ति से संबंधित। ठीक है, चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी सॉरी विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति यानी Coral Reef किस देश के तट के निकट पाई जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग को याद रखना है। साथ ही साथ आप लोग बता दूं, YES Academy को आप लोग ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। कुछ भी अपडेट होता है सबसे पहले वहीं पे आप लोग को बता दिया जाता है, जिसमें वीडियो नहीं बनाना पड़ता। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पे? विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति जो है ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, ऑस्ट्रेलिया के निकट। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है, आप लोग को याद रखना है। चलिए नेक्स्ट सवाल ले लेते हैं। नेक्स्ट सवाल है, Coral Reef या जीवाश्म पट्टी प्राय कहाँ पाई जाती हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। जितने भी इस वीडियो में क्वेश्चन होने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। राइट आंसर होगा महाद्वीप और द्वीपों के पूर्वी और पश्चिमी तटों पर Coral Reef या जीवाश्म पट्टी प्राय पाई जाती हैं। आप लोग याद रखना, ऑप्शन सी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। प्रवाल भित्ति यानी Coral Reef क्या है? क्या है? समुद्र जीवों द्वारा निर्मित भित्ति जो होती हैं ये प्रवाल भित्ति यानी Coral Reef होती हैं, आप लोग को पता होना चाहिए। ठीक है, आप लोग को बता दूं, आप लोग को माइंड भी रखना है, बहुत बार पूछा जा चुका है ये भी क्वेश्चन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन सा सागर प्रवाल भित्ति की उत्पत्ति के लिए उपयुक्त है? कौन सा सागर प्रवाल की उत्पत्ति के लिए उपयुक्त है? ये है उष्णकटिबंधीय महासागर जो है प्रवाल उत्पत्ति के लिए प्रचुर यानी उपयुक्त है। आप लोग यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग को बता दूं, जो भी आप लोग पूछना चाहते हैं आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, आप लोग को कमेंट का रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। चलिए अगला सवाल है, प्रवाल यानी कोरल क्या है? एक समुद्री जीव है। क्या है? एक समुद्री जीव है। प्रवाल जो है कोरल्स क्या है? एक समुद्री जीव है। नेक्स्ट है, प्रवाल के विकास के लिए औसत सागरी लवणता कितनी होनी चाहिए? प्रवाल के निर्माण के लिए यानी विकास के लिए औसत सागरी लवणता कितनी होनी चाहिए? 27 से 32 परसेंट होना चाहिए। कितनी? 27 से 32 परसेंट होना चाहिए। आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग को याद रखना है।
चलिए अगला सवाल है प्रश्न नंबर सात, प्रवाल भित्तियाँ मुख्य रूप से कहाँ पाई जाती हैं? ये पाई जाती हैं तीस डिग्री नॉर्थ से तीस डिग्री साउथ अक्षांश के मध्य, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, समुद्र तट से कुछ दूरी हटकर बनी प्रवाल भित्ति क्या कहलाती हैं? ये अवरोधक प्रवाल भित्ति कहलाती हैं। जो समुद्र तट से कुछ दूरी हटकर बनती हैं वो प्रवाल जो है अवरोधक प्रवाल भित्ति कहलाती हैं। आप लोग याद रखना, ऑप्शन बी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है, किस प्रवाल भित्ति का आकार घोड़े के नाल या मुंद्रिका के समान होता है? ये होता है एटाल के। किसके? एटाल के। आप लोग ऑप्शन सी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, तटीय प्रवाल भित्ति या स्थल खंड के बीच विकसित होने वाले लैगून को क्या कहा जाता है? तटीय प्रवाल भित्ति या स्थल खंड के बीच के विकसित होने वाले लैगून को क्या कहा जाता है? बोल्ट चैनल कहा जाता है। बोट चैनल कहा जाता है, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग से रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को आप लोग फटाफट लाइक कर दीजिए और चैनल पर अभी जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट सवाल है, प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित भू अवतलन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? राइट आंसर होगा डार्विन ने। किसने किया था? डार्विन ने प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित भू अवतलन का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। आप लोगों से डायरेक्ट भी पूछ लिया जाएगा कि भू अवतलन का सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? आप लोग याद रखना, डार्विन के द्वारा भू अवतलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। अगला सवाल है, प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित हिमानिया नियंत्रण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? हिमानी नियंत्रण का सिद्धांत का प्रतिपादन डेली के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? डेली के द्वारा, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, विश्व के सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित है। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर, आप लोग को याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है, कौन सा तापमान प्रवाल जीवों के विकास के लिए उपयुक्त होता है? ये पैंसठ फ़ारेनहाइट से सत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट के, के बीच जो तापमान होता है ये जो प्रवाल भित्ति जीवों के विकास के लिए उपयुक्त माना जाता है, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। ठीक है, फ़ारेनहाइट में है, आप लोगों को समझ लेना। नेक्स्ट सवाल है, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित ग्रेट बैरियर रीफ किस प्रवाल भित्ति का उदाहरण है? अवरोधक प्रवाल भित्ति का उदाहरण किसका है? अवरोधक प्रवाल भित्ति का उदाहरण है, आप लोग को याद रखना है। तो ये रहे टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन जो आप लोग एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे थे। आप लोग जरूर बताइए कि इन पंद्रह प्रश्नों में से आप लोगों से पहले से कितने प्रश्न बन रहे थे, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा अपना स्कोर कि इन पंद्रह प्रश्नों में से आप लोग से सही सही कितने क्वेश्चन बन रहे थे। ठीक है, सभी लोग को बताना है। और आप लोग जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, वह वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करवाने की कोशिश जरूर की जाएगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।